हेलो फेंड्स, आज मैं आपको रोमेंस ये 2006 की एक कोरियन रोमेंस ड्रामा मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ ये एक बहुत ही ब्यूटिफुल और हार्ट ब्रेकिंग लुव स्टोरी है तो अन तक बने रही है एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है प्लीज अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा मेना किसी देरी के एक्स्प्लेंशन करना स्टार्ट करते है मोवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन कैरेक्टर जिसका नाम है यून इसे हम देखते हैं यून एक पुलिस ओफिसर है इस सीन में हम देख सकते हैं कि गैंग्स्टर की फ्यूनरल पर वो आया हुआ है वहाँ और भी गैंग्स्टर से तो उनके साथ उसकी लड़ाई हो जाती है लड़ाई करकर जब वो वापस आता है तो वहाँ बहुत सारे पुलिस आय हुए है उसके सूपिरियरसों से कहते हैं कि तुमने जो किया है वो बहुत ही गलत था गैंग्स्टर इंफ्लूएंशल था तो इसी वज़ए से उसने हून का ट्रांसपर करवा दिया है हून चीर जाता है क्योंकि उसे लगता है कि उसने जो भी किया वो सब सही था जो करप्शन चल रहा है इसके वारे में उससे सब कुछ पता है उसे कंट्रोल करने के लिए दूसरे पुलिस आय हुए है उन्हें भी हो मारता है अभी अभी हमने जो सीन देखा यह बहुत सालोग पुराना था इसके बाद बहुत सारा टाइम गुजर चुका है हून के साथ क्या क्या हुआ है यह भी हमें आगे पता चलेगा इसके बाद नेकसिन में हम देखते है कि कीम अपने फियांसे के साथ अपने वेडिंग शॉपिंग के लिए आई हुई है उसने एक ब्यूटिफुल ब्रैडल ट्रेस पहना हुआ है वो खिरकी से बहार देख रही थी और उसे हून ट्राफिक में दिखा हुन अभी भी किसी से लड़कर आया था तो उसका चहरा बिगड़ा हुआ है इसी तरह से पहली बार एक दूसरे को देखते हैं नेकसिन में पुली स्टेशन में हुन के पास उसके फ्रेंड्स आते है उसे कहते हैं कि हमारा एक नया बॉस आया है उस बॉस से मिलने के लिए हुन को जाना पड़ेगा जब हुन इस बॉस को देखता है तो हम देख सकते हैं कि ये वही बॉस है जो हुन के पास्ट में था हुन ने इसे करट बोला था और इसे मारा भी था इन दोनों में बहुत बड़ी दुश्मनी है बॉस जब हुन की फाइल देखता है तो कहता है कि तुमने तो अपनी पूरी लाइफ खराब कर दी है तुम खुद करट बन गए तुमारे वाइफ ने भी तुमें छोड़ दिया एक अलकोलीख हो तुम मुझे घटी आदमी समझते थे अब देखो तुमारा क्या हुआ है यून इस मिटिंग से अपसेट होकर अपने फ्रेंड्स के साथ ड्रिंक करने के लिए बहार जाता है ड्रंक होकर घर आता है हर रोज इसी तरीके से वो ड्रंक होता रहता है नेकसे में हम देखते है कि एक फैक्टरी वरकर तुमारी लाइफ वैसे भी बरबाद हो चुकी है यून हमेशा इस वरकर को समझाता रहता था कुछ भी वो गलत करे तुसे समझा कर उसे छोड़ देता था इस बार ये वरकर हुन को कहता है कि तुम कुछ भी मुझे एडवाइज ने दे सकते तुमारी लाइफ भी मुझे ज़्यादा बरबाद है इस सीन से इनके डायलोग से हमें पता चलता है कि हून प्रिवियर्स में एक बहुत ही अच्छा आदमी था इंपतेटिक और सब की क्यार करता था उसकी वाइफ और बिटा था जिनसे हो बहुत प्यार करता था राप में हम देखते हैं किम अपने फियांसे जॉन के साथ पुलिस स्टेशन में है जॉन किम को पब्लिक में मार रहा था एक पुलिस ओफिसर ने उसे देख लिया और अरेस्ट करकर ले आया है जॉन पुलिस टेशन में थोड़ा सा भी डर नहीं रहा वो कुछ कॉल्स लगाता है और उसे पुलिस को जाने देना पड़ता है जिस पुलिस ने जॉन को अरेस्ट किया था वो उन्हें बॉस से कहता है कि ऐसे कैसे हम इसे जाने दे सकते है पर जॉन को उपए से सपोर्ट है, इसलिए उसे जाने देना पड़ता है ये जो सब हो रहा था, ये सब यून देख रहा था पार्किंग में जब जॉन गाड़े निकलता है, तो किम उसके साथ नहीं जाना चाते है उसके पास आता है और उसे जबरदस्ति करता है कहता है कि मेरी ओर्डर तुम ना सुनो, ये मुझे ज़रा भी अच्छा नहीं लगता किम कहती है, मेरी सिस्टर से उसकी डावरी के बारे में मुझे बात करनी है जॉन किम को कहता है, तुम्हें इसके बारे में ज़्यादा वरी करने की ज़रूरत नहीं है इसके बाद वहाँ से चला जाता है इस सीन से हमें पता चलता है कि किम की सिस्टर को जॉन उसकी डावरी में पैसे देने के लिए हेल्प कर सकता है इसलिए सिर्फ इसलिए किम उसके साथ है एक अब्यूसी रिलेशनशीप है और किम इससे खुश नहीं है वो रस्ते से चल रही थी और उसके दिमाग में आया कि उसे सूसाइड कर लिने चाहिए इस लाइफ से तो सूसाइड अच्छी है वो एक ट्रक के सामने आने ही वाली थी तभी हून ने उसे बचा लिया हून ने सब कुछ देखा था इसलिए उसके पीछे ही वो था हून उसे पुलिस टेशन लेकर आता है उसकी मलम पट्टी विगरा करता है घर जाते बग हून किम से कहता है कि अगर तुमारा रोने का मन हो तो रो डालो तुमारे फिरेंज को ऐसे मत दबाओ नेक्स डे हम देखते है जौन किम के साथ अपने एक फैमिली फोटो ले रहा होता है यहाँ पर किम सही से स्माइल नहीं करे तो इससे जौन नाराज हो जाता है वो एक पब्लिक इवेंट में किम के साथ जाने वाला था पर वो किम को कहता है कि तुम लोगों के साथ नैचरल नहीं रहती है उसे वो घर ही छोड़ जाता है किम फिर पार्ग में खुमने के लिए आती है इसी पार्ग में ह्यून भी है पेड़ के नीचे अपनी वाइफ को उसने कॉल लगाया है आज उसके बेटे का बड़्ड है और उसे वो थोड़ी से बात करना चाहता है पर उसकी वाइफ उसे नहीं करने देती उसके बेटे के लिए स्टफ लायन भी उसने बाय किया था उसे देना चाहता था वो गिड़ीड आता है पर फिर भी उसकी वाइफ मना कर देती है वो फूट फूट कर रो रहा था और यह सब किम ने देख लिया रात में हम देखते हैं कि फिर से जॉन किम के पास आता है वो किम को समझाता है और कहता है कि अब तब मैं पॉलिटीशन नहीं बना हूँ एक बार मेरे हाथ में पावर आ जाये तब तुम्हें जैसी मर्जी होगी वैसा तुम रह सकती हो तुम्हें अगर नहीं लगता कि आज तुम्हें स्माइल करना चाहिए तुम मत करना लोग तुमसे डरेंगे और सब तुमारा एकसेप्ट करेंगे नेक्स डेव बुली स्टेशन में बोस ने सब लोग की मिटिंग बुलवाई है उन्हें एक क्रिमिनल को पकड़ना था पर वो पकड़नी पाया इन सब को बहुत डाटता है ह्यून को भी वो परसनली अटैक करकर बोलता है ह्यून का एक अच्छा फ्रेंड है जिसका नाम है एडी एडी ह्यून को समझाता है कि उस पर थोड़ा भी ध्यान मत देना अब नेक्सिन में हम देखते है ह्यून जब रस्ते से चाह रहा था तब उसे किम ने देख लिया कल ह्यून जब पार्क में था वो दुखी था क्योंकि अपने बेटे को उसका प्रेजेंट नहीं दे सकता वो स्टफ लायन वो वही छोड़ कर चला गया था ये किम के पास है उसके पास आती है और कहती है कि बहुत ही ब्यूटिफुल गिफ्ट था मैं ऐसे ही वहाँ उसे नहीं छोड़ सकती थी वो गिफ्ट वो हून को वापस कर देती है ये कहे कर वहाँ से वो जा रही थी तो भी हून उसे रोक लेता है ये बाते करते है और इसके बाद डिनर के लिए एक जगा पर आते है इस जगा का डिनर ह्यून को बहुत पसनाता है वो फास्ट ली खा रहाता है उसे फिर रेलाइज होता है और किम को कहता है कि सुआरी मैं ज़रा फास्ट खा रहा हूँ किम कहती है अच्छा फूट डेरिडली हार्ट तक जाता है यून ये सही से समझ नहीं पाता और थोड़ा सा हसता है इनका डिनर खतम होने के बाद किम यहाँ से जाने वाली है पर ये स्ट्रीट के अधर साइड पर टैंगो का क्लास देखते है किम को टैंगो बहुत पसन है यून पूछता है कि तुम क्या देख रही हो किम कहती है शादी से पहले में टैंगो सीखती थी उसे टैंगो डांस करना बहुत अच्छा लगता है यून फिर पूछता है क्या तुम्हें डांस करना है और उसे डारेक्ली वहाँ लेकर जाता है वहाँ के इंस्ट्रक्टर से हो मिलते है इंस्ट्रक्टर कहते है कि आज लेट हो चुका है और स्टूडियो बन करने वाले है यून उसे एक फिर्की देता है कहता है कि आज हम दोनों का इस शहर में लास्ट है है प्लीज हमारे लिए एक टाइंगो डांस करने दो इंस्ट्रक्टर भी इसके लिए मान जाता है इस पर बहुत हसते हैं जाते वक्त यून कीम से कहता है नेक्स टाइम मैं एक बहुत अच्छी जगा धून कर रखूंगा जहाँ पर पीसफूली तुम टांस कर सोगोगी उसने नेक्स टाइम कहा तो यह सुनकर वो सप्राइस्ट है यून से गुडबाय लेकर वो आगे चलने लगती है यून कीम को उससे दूर जाता हुआ देख रहा था अचानक से पारिश आ गए वो भागते भागते उसके पास गया उससे उसने गले लगा लिया इसके बाद यह दोनों इंटिमेट हो जाते हैं इसके बाद नेक से में हम देखते है किम घर आ चुकी है उसकी मदर उससे मिलने के लिए आ दिया किम अपने कपड़े चेंज कर रही थी तब उसके बाड़ी पर मदर ने बहुत सारे निशान देखे पर उसकुछ भी नहीं बोली जान किम को बहुत मारता है पर इन सब को सपोर्ट करता है इसलिए मदर ने उससे इकनोर कर दिया किम ने हुन को कहा था कि तुम एक अच्छा आदमी हो तुमें स्माइल करते रहना है तुमें स्माइल करता है मुझे रिमेंबर करना है ये सब जीजे हुन याद कर रहा था ह्यून जब अपने फ्रेंड एडी के साथ लंच करता है तो उसका फ्रेंड भी उसे समझाता है कहता है कि अपनी लाइफ तुम अब सही करो ज़रा एक राइट ट्रैक पर आजाओ बॉस ह्यून को हेट करता है उसी वज़े से बाकी लोगों को भी तकलिफ हो रही है ह्यून से उसका एक कलिक बात करता है वो गहता है कि तुम्हारा ट्रांस्पराम करवा सकता है अगर तुम यहाँ से चले जाओगे तो सब के लिए सही होका ह्यून भी इस पर थोड़ा सा सोचता है किम जॉन के साथ खुश नहीं है उसे बचाना चाहता है वो पूछता है कि क्या नए एरिया में उसे अच्छे से अर्निंग होगी एक दिन इंफ्लुएंशल लोगों का एक बड़ा सा इवेंट होने वाला था वहाँ पर सिक्रेटी के लिए सब पुलिस को डूटी दी गई थी यहाँ पर ह्यून भी था थोड़े देर में जॉन और किम यह दोनों वहाँ पहुचे है इन दोनों ने एक दूसरे को नोटीस किया और एक शान जगा पर आकर एक दूसरे से मिले वो कैसे है यह दूसरे से पूछा थोड़े देर में वहाँ कोई आ गया तो किम वहाँ से भाग गए ये तोने एक दूसरे के साथ थे ये ह्यून के बॉस ने देख लिया सब बात उसने जॉन को बता दिये जॉन इस इवेंट में बीजी था तो किम वहाँ से भाग के उसके ओल्ड हाउस में तो कहती है कि मैंने तुम्हें बहुत मिस किया इस घर में उसके बहुत सारी यादे हैं उसके फादर कारपेंटर थे तब उनका बहुत सारा वर्क इसमे है यून फिर किम को उसके घर लेकर आता है किम घर में देखती है तब हुन को बेस शुटिंग के लिए एक एवार्ड भी मिला था ये वो देखना चाहती है, तो ह्यून उसे shooting के लिए लेकर आता है, वो बहुत ही skillful है, वो फिर कीम के हाथ में गन देता है, कहता है कि तुम भी try करो, trigger pull करते हो, सब कुछ तुमारी emotions तुम बहार निकालो, trigger pull करते वक्त कीम बहुत रोती है, ह्यून उसे सहारा देता है, कीम रा वो कीम को कहता है, कि तुमने जो भी किया होगा, मैं इसके लिए तुम्हें माफ कर सकता हूँ, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, पर अब कीम गहती है, कि मैं तुमसे प्यार नहीं कर दिया, जॉन ये मानने के लिए ready नहीं है, वो गहता है कि तुम बिमार हो, इसलिए इसा बात कर रही हो, तुम्हें कुछ अलग हो गया है, तुम्हें हॉस्पिडल में ले जाना चाहिए, किम अभी में मानती नहीं, जॉन फिर गुसा होकर, डारेक्ली किम को मेंटल हॉस्पिडल में रख देता है, किम को शौक देखकर, उसकी मेमेरी वो इरेज करने वाला है, ह यून के घर पर उसके बॉस आते है, उसे बहुत मारते है, हमने मुवी के first में देखा था कि एक वरकर से यून ने ड्रग्स लिए थे, उसी वरकर से information निकाल कर वो ड्रग्स हुन के घर में बॉस ने धून लिये है, उस पर strict action लेकर उसे जेल में डाल सकते हैं, पर वो ये न का प्लान है वो डोस करेंगे उसे पावरफुल ट्रेक्स का इंजेक्शन भी देते हैं जिससे हुन मर जाए बाद में उसकी बॉड़ी पर अलकॉल डाल कर उसके मूँ में सिगरेट देते हैं यानि कि सिगरेट की वज़े से आग लग जाए जब सब लोग वहाँ से चले के तो सिगरेट की वज़े से आग लग सकती थे पर बारिश आगे हुन ने फिर अपने फ्रेंड एडी को कॉल कर दिया वो इस हालत में भी कीम को याद कर रहा था और उसी के लिए जीना चाहता था डॉक्टर हुन का इलाज करते हैं और एडी को कहते हैं कि बहुत अच्छी तरीक गया था उसके साथ जब में था तो मुझे बहुत अच्छा मैसुस हुआ मैं फिर से हसने लग गया अभी यहाँ पर उनका बॉस आ जाता है वो यून को कहता है कि तुम नहीं मरे ये भी ठीक है और फिर भी तुम जेल में ही रहने वाले हो वो यून पर गन भी लगाता है व जगा पर बान देता है किम को ढून कर एक डॉक्टर को उसका इलाज करने के लिए कहता है यून का पीछा करते करते पुलिस भी आ गए थे अगर वो उसे लेकर गए तो किम नहीं बचेगी इसलिए डॉक्टर को यून ने होस्टेज बना लिया है किम का इलाज करने के बाद थोड़ी दिर में उसे फिर से होश आता है ये सब बात जब मीडिया को पता चलती है तब जॉन की बहुत बतनामी होती है हॉस्पिटल के बाहर बहुत सारे पुलिस आ चुके है हुन यहाँ से जिन्दा बाहर जाए इसके कोई भी चांसिस नहीं है हुन का फ्रेंड एडी उसे बचाना चाहता है वो अपनी सुपिरियर से बात करता है पर वो कुछ भी कर नहीं पाता अब हम देखते हैं कि जिस वर्कर ने पॉस को इन्फॉर्मेशन दी थी कि हुन के पास ड्रग्स है वो ही एडी को कॉंटक करता है वर्कर को भी वो लोग मार डालने वाले थे जब हुन को टॉर्चर कर रहे थे तब उसका वीडियो उसने बना लिया था एक मैसेज के साथ ये वीडियो वो एडी को भीच देता है अब केम को होश आ चुका है वो ही उन से कहती है कि अगर मैं यहाँ से चली गई तो तुम जिन्दा बस सकते हो मुझे यहाँ से प्लीज जाने दो ही उन कहता है कि वो ऐसा नहीं करेंगे हम दोनों को मार डालेंगे मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करना चाहता हूँ यह फिर एक दूसरे को गले लगा कर रोने लगते है एडी को जो विडियो मिली थी अपने सूपरियर को दिखाता है इससे प्रूव हो चुका है कि ही उन ने कुछ भी गलत नहीं किया एडी ही उन को कॉल लगा कर कहता है इसायद अगर मैं तुम्हें हेल्प नहीं कर बाया तो तुम टेर्स पर जाना टेर्स पर मीडिया नजर रख रहे है तो वहाँ तुम्हें कोई भी मार नहीं सकता थोड़ी देर में रात हो जाती है जॉन अब डिसाइड करता है कि इन दोनों को माय डालेगा वो अंदर स्वैट टीम को भेज देता है ह्यून और कीम फिर दोनों लटते-लटते टेरेस पर आ जाते है जौन ने जब ओर्डर दिया तब उसके तुरन बात एडी ने उसे अरेस्ट कर लिया था ह्यून और कीम दोनों टेरेस्ट पर जबाए तब इस सब लोग को लग रहा था कि ह्यून एक क्रिमिनल है उपर बड़े से स्क्रीन पर एडी विडियो चलाता है जिससे प्रूव हो जाता है कि ह्यून ने कुछ भी गलत नहीं किया ह्यून का बाज भी टेरेस्ट पर था उसे अब स्वैट टीम अरेस्ट कर रहे थी ह्यून की वज़े से यह सब हुआ है यह सोब बहुत गुसा था उसने गन निकाली और ह्यून और किम पर चलाए किम नहीं चाहती थी कि ह्यून को कुछ भी हो जाए ह्यून को प्रोटेक करते करते उसे सब कोलिया लग गए ह्यून के आंस में ही उसकी डेथ हो जाती है ह्यून का बास अभी भी जिन्दा है उसे स्वैट टीम ने पकड़ कर रखा है ह्यून ने अगर बास को जाने दिया तो उसे कुछ भी नहीं होगा स्वैट टीम उसे वौर्न करते है कि तुम अपनी गर नीचे रखतो गिम के बीना वो नहीं रह सकता वो बास को मार डालता है ह्यून पर स्वैट टीम बहुत सारी गोलिया चलाती है ह्यून और किम टेरेस पर एक दूसरे के सात्थ ही मर जाते है मरते मरते हिउन ने किम के साथ जो भी सारे ब्यूटिफुल पल बिताये थे यह सब वो याद करता है इसमें से एक मुवमेंट में हम देखते है किम हिउन को टैंगो डांस कैसे करना है यह सिखा रही थी इनी हैपी मेमरीज के साथ यह दोनों इस दुनिया से चले जाते है इसी तरीके से मुवी एंड होती है और आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइट कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुवीज लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिफेशन आइकाउन दबाना भी मत फूलिया फिर से मिलेंगे और एक ने मुवी के साथ तब तक कि लिए थैंक्यो और आप अपने आपका ख्याल रखिया